लगता है काला सागर में जेलेंस्की ने रूस के उपर बड़ा हमला करके बहुत बड़ी गलती कर दी है डिफेंस एक्सपर्ट्स दावा ये कर रही है कि ड्रोन युद्स से युक्रेंड रूस को हराना चाहता है लेकिन रूस ने इरान के साथ मिलकर बाजी पूरी तरह से पलट दी है काला सागर में युक्रेंड की पहली हार ने जेलेंस्की को कहीं का नहीं चोड़ा है रास, दवा टी, राफ! क्या 15 महीने बाद काला सागर में यो उक्रेन की पहली हार हो गई है आखिर यो उक्रेन के पहले सबसे आखिंगाती हमले को फुतिन की समत्री सेना ने कैसे माग दे दी है काला सागर में यो उक्रेन की पहली हार रूसी रक्षा मंत्राले के लिए काम करने वाले ज्वेजदा टीवी चैनल के फुटेज में इस आधार पर दाबा किया जा रहा है कि योकरेन के 300 आत्म घाती समुद्रे ड्रोन में से हमिले करने वाले 3 समुद्रे ड्रोन को मार गिराया गया है तीन मार दिये गया, 300 मरने वाले आकाश से जमीन तक और जमीन से समंदर का धूस योकरेन जट उस दौर में पहुँच चुका है जहाँ पर दोनों पंच एक दूसरे को मारने काटने पर उतारू है ड्रोन हमले शुरू से ही रूस योक्रेन जंग का ऐसा बेमिसाल हत्यार साबित हो है ड्रोन हमलों से खातक हमलों की शुरुआती योक्रेन ने तुर्की के बने टीवी टू ड्रोन से की थी जिसने शुरू में रूस सेना के टार तो और हथ्यारों को दबा करके रख दिया लेकिन जैसे ही रूस ने इरान के शाहिद 136, शाहिद 131 और अराश 2 से योक्रेनी सेना पर भायानक हमले किये तब से योक्रेनी सेना रूस के आत्मधाती ड्रोनों के हमलों से तबाह हो चुकी है यही वज़े है कि अबेका फिर से योक्रेन ने रूस को काला साकर में तबाह करने के लिए इस पार समुत्री ड्रोन से रूस के समुत्री जासूसी जहाज इवान खुर्स पर भीशन हमला करने की कोशिश की लेकिन योकरेन के समुत्री ड्रोन रूस के इवान खुर्स टोही जहाज को तबाह करने से पहले ही खुद ही तबाह हो गया जरा रूसी रक्षा मंत्राले के लिए काम करने वाले स्वेजदा टीवी चैनल के इस वोटेज को देखिए जहाँ पर योगरेन का एक समुत्री ड्रोन यानि स्पीड बोर्ट हमला करने के लिए तेजी से आगे बढ़ रही है लेकिन तभी रूस की तरफ से भीशन गोला बारी ड्रोन पर होती है और गोला लगते ही योगरेन का समुत्री ड्रोन जोरदार धमाके के साथ तबाह हो जाता है दावा किया जारा है कि योगरेन के इस आत्मघाती ड्रोन ने दक्षणी काला सागर में तैनात रूस के जासूसी जहाज इवान खुर्स पर हमला किया था विसफोटकों से भरी योगरेन के आत्मघाती स्पीड बोर्ट का टार्गेट इवान खुर्स था जहाज से ठकराने के खुद सेकंड पहले रूस के जवावी हमले में स्पीड बोर्ट तबाह हो गई डावा किया जा रहा है कि रूस की गोला बारी में स्पीड पोर्ट के अगले हिस्से में लगे विस्फोटक में जैसे रूसी गोला लगा उसमें जबर्दस धमाका हो गया खबर के मताविक रूसी जहाज पर हमला दक्षनी काला सागर के बोस फोरस स्ट्रेट इलाके में 40 समुद्री मीन दूर सुबर साड़े पांच बजे हुआ है दावा किया गया की रूस का जहाज बोत तुर्की के समुद्रे इलाके में पाइपलाइम के बोनियादी ठाचे की रखपाली कर रहा था जिस वाक्त उस पर हमला करने की पोशेश होई य्किन की वेस आर Сменाव उत्या की की बोनियों की वेंडित की रहालाभpektि वेंडि़でした पुल्टी ArtsVirus ओsis का व्हाल आर्वическогоakukanón दencing बोतों का आके बोत्हों प्ल 어व निहन प Arms nyt ipod यहना है और इससे पेहले क्रेमलें में पुतिन के दव्तर पर भी ड्रोन हमला हुआ जिसे नाकाम कर दिया गया था ड्रोन का इस्तिमाल कर रहे हैं काला सागर में योक्रेन की पहली हार हम आपको आगे बताएंगे कि समंदर में रूसी जहाज पर आत्मगाती हमला करने वाली योक्रेन की स्पीड बोर्ट को क्यों बेहत खदरनाग बताया जा रहा है लेकिन उससे पहले ये जान ली थे कि बिचले 30-40 दिनों में अचानक द्रोन हमलों की बार क्यों आ गई है इससे पहले क्रेम्डेन में पुतिन के दफ्तर पर भी ड्रोन हमला हुआ था जिसे नाकाम करतिया गया था, तब भी रूस में आरोब लगाया था, कि योकरेन के ड्रोन ने पुतिन को मारने की कोशिच की थी. अब सबाल उड़ता है कि अखिरैसी क्या वज़ा है कि रूस और योकरेन दोनों ही एक दूसरे को जंग में तबाह करने के लिए बड़े पैमाने पर रूम का इसके माल कर रहे हैं. इसका सीधा सा जबाब कम पैसे, कम जोखिन में दुश्मन का जबर दस नुकसा. पंदरा महीने से ज्यादा की जंग में पुतन के रूस ने योकरेन की धज्जियां उड़ा कर रख दी हैं. पूर्वी योकरेन के बड़े इलाके में रूसी सेना भूखे बेड़ियों की तरह योकरेन की सेना पर तूट पड़ी है. डावा किया जा रहा है कि रूस अब तक योकरेन के 30-20 दी अलाके पर कबजा कर चुका है. इस वक्त रूस योकरेन को साथ तरह से तबाह कर रहा है, जिसमें इरानी हत्यार रूस के लिए बरदान साबित हुए है. अब तो हालात ये हो गए है कि रूस के हमलों से बचने के लिए योकरेन की सेना स्टील के पिंजरों का इस्तेमाल कर रही है. हम आपको बताते हैं कि जो हत्यार योकरेन को नैटो और अमेरिका से मिले हैं, वो कैसे रूस और इरान के आत्मगाती डोन का बोरी तरह से शिकार हो रहे हैं. और क्यों? अब योकरेन हत्यारों को बचाने के लिए स्टील के पिंजरों का इस्तेमाल कर रहा है. काला सागर में योकरेन की पहली हाथ योकरेन के टैंक, तोप और रॉकेट आवनी पर रूस ने इरानी डोन से सबसी ज़ादा हमले किये हैं. दावा किया जा रहा है कि इरान के आत्मगाती डोन की मारक शमता इतनी सबर्दस्त है कि योकरेन की तोप और टैंक भी डोन हमले में तबाह हो रहे हैं. योकरेन के साम स्टील के इन पिंटों को योगेन एक तरह से तोब, टैंक और रोकेट के लिए कवच बना चुका है, जो इरान और रूस के ड्रोन से उन्हें बचाने में मदद करते हैं. स्रेथ्टों प्रोज़शने अबरोने तिचेनी सुतक पिरिखवाचने सेम प्रोज़शने राकेट हार्म, अबना करलाता राकेट अ बल्शोई डालनेस्टी स्टोर्म शेडों और तक्षेट रेक्टिवनी स्नर्यादव सिस्टेम जालप वग्निया हाइमस. और जंग के बीच अभी तक रूस ने जोन हमलों से युक्रेण को सबसे ज्यादा नुकसान पहुशाया है। यही वजह है कि दक्षन काला सागर में रूस के जासूसी जहाज पर युक्रेण के समुद्री ड्रोन ने हमला किया। अब आप यह भी जान लीजिए कि रूसी ठोही जहाज इवान खुर्स पर हमला करने बाला युक्रेणी ड्रोन कितना खतरनाक है। रूस के इवान खुर्स पर युक्रेण के तीन समुद्री ड्रोन ने हमला किया। बार फीद लंबी और उक्रेण के आदमगा मान रही होती है, ज Stre पर ढप आजु काल करती है। самे जाराओ चास जो शे थे समु रोक कि विजिली जैशनला जा कि बारेशना वीकरा झाला वहाना उपर दोर दोरीणी जो जारा वीकर बाला ने हमलाजा पराजु जमीन, आकाश और समंदर हर तरफ से ड्रोन हमले हो रहे हैं अभी तक रूस ने ड्रोन हमलों से योकरेन को सबसे ज़ादा नुकसान पहुचा है पिछले 15 दिनों से रूस की सेना ने योकरेन की राजधानी कीव फर 300 से ज़ादा ड्रोन हमले किये हैं इरान के ड्रोन रूस के लिए रामबान साबित हो रहे हैं हम आपको ये भी बताएंगे कि रूस और इरान के कौन से ड्रोन योक्रेनी हत्यारों के लिए काल बन चुके हैं तो वहीं दूसरी तरफ जेलंस्की, अमेरिका, प्रिटर, जर्मनी और फ्रांस समेंट नैटो के 31 देशों के दम पर रूस के साथ साथ रूस के दोस्तों को दबा करने में जुटे हैं। लेकिन योक्रेन में चल रहे मौझूदा हालाग को देखकर ऐसा लग रहा है कि रूस योक्रेन को हरा देगा, क्योंकि योक्रेन को अभी तक उतने घातक हत्यार नहीं मिल पाए हैं जितने उसे जंग जीतने के लिए चाहिए। और इसमें सबसे बड़ी रुकावच कहीं न कहीं इरान बन रहा है। जो योक्रेन को सप्लाई होने वाले हत्यारों पर कड़ी नजर रखे हुए है। पुतिन के लिए इरान फरिष्टा बनता जा रहा है। इरान ने कैस्पियन सागर के रास्ते रुस को बहुत बड़ी संख्या में हत्यार गोला बारोद गुप्त तरीके से महँचा दिया है। प्रीकामीकाजे द्रोन, और इरानी द्रोन में मिलकर युप्रेन के पेदाली स्वीज़ी तो प्हाने को तबा का दाला है। इस द्रीकामीकाजे द्रोन के हमलो में तबा हो रहीं। Загалом випущено 30 крилатих ракет морського, повітряного та наземного базування. इз लітаків стратегічної авіації 2, Ту-160 та 8, Ту-95, випущено 22 крилаті ракети Х-101, Х-555. अब देखना होगा कि समंदर में रूस के जासूसी जहाज पर हमला करने वाले युप्रेनी द्रोन के नाकाम हमलों के बात रूस किस तरह से पलतवार करता है।